हेलो दोस्तों, KLD CLSSES में आप सभी का स्वागत। आज हम बात करेंगे आप सबके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है कि रोजगार पैदा करना या नौकरी देना किसकी जिम्मेदारी है, केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है या राज्य सरकार की जिम्मेदारी है या दोनों सरकारों की जिम्मेदारी है, या कौन सी सरकार कितना अपना काम सही से निभा रही है, चाहे वो राज्य सरकार हो या केंद्र सरकार। हाल ही में भारत के मध्य भारत के एक राज्य के मुख्यमंत्री ने रोजगार सृजन में कमी को लेकर केंद्र सरकार पर टिप्पणी की। विपक्षी दलों के अन्य मुख्यमंत्री भी इसके पहले ऐसी बातें कह चुके हैं, लेकिन इस बार यह बात काफ़ी चर्चा में आ गया कि क्या वास्तव में ही केंद्र सरकार देश में रोजगार देने में विफल साबित हो रही है, और, और अगर विफल हो रही है तो कौन इसका साथ या कौन-कौन इसका साथ दे रहे हैं, यह भी एक प्रश्न बनता है। टिप्पणी करने से पहले ही उस राज्य के मुख्यमंत्री को एक बात अवश्य सोचनी ही चाहिए थी कि देश में रोजगार देने का काम सिर्फ केंद्र का नहीं होता है, जो केंद्र सरकार है उसी का काम नहीं होता है, उसके साथ ही राज्य सरकार का भी अहम योगदान होता है, क्योंकि उनके राज्य में सबसे अधिक अधिकार उन्हीं का होता है। होता क्या है कि अधिकतर राज्यों के मुख्यमंत्री अपने बजट भाषण में रोजगार पैदा करने की बात ही नहीं करते हैं। उन्हें लगता है कि जनता केवल सब्सिडी और कुछ फ्री की योजनाओं से खुश है, उसे और कुछ नहीं करना चाहिए। हमें समझना ही होगा कि आज रोजगार सृजन के लिए आर्थिक विस्तार की भारत में बहुत ही ज़रूरत है। इस समय हमारे देश की जो जीडीपी है वो 30 खरब डॉलर अर्थात 210 लाख करोड़ की है। 50 खरब डॉलर या फिफ्थ ट्रिलियन तक पहुंचने के लिए हमें औद्योगिक विस्तार और गुणवत्तापूर्वक रोजगार सृजन को प्राथमिकता देनी होगी, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार हो। सवाल ये उठता है कि आखिर में रोजगार सृजन के लिए कौन जिम्मेदार है, राज्य सरकार या केंद्र सरकार। इसी पे हम बात करेंगे आगे। विशेषज्ञ बताते हैं कि राज्यों के पास काफ़ी संसाधन होता है, उनके पास एक बड़ा बजट होता है और जिस आर्थिक इकाई पर शासन करते हैं उस पर इनका अधिक प्रभाव भी होता है। लेकिन इतना कुछ व्यवस्था होने के बाद भी राज्य सरकार रोजगार पैदा करने पर ध्यान तक नहीं देती है। एक आंकड़ा यह भी सामने आता है कि कुल खर्च का जितना केंद्र सरकार और जो राज्य सरकार कुल खर्च करते हैं, कुल मिला के एक साल में जितना भी देश के लिए वो यूज होता है, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में हो, कुल मिलाकर कुल खर्च में राज्यों का जो खर्च होता है 2015 के हिसाब से उसमें 70% राज्यों का खर्च होता है, जो 2018 और 19 में ये 70% से बढ़कर ये आपका छिहत्तर परसेंट, सेवेंटी सिक्स परसेंट हो गया। लेकिन वही अगर केंद्र सरकार की बात किया जाए, कुल खर्चों में केंद्र सरकार का 2016 में सिर्फ 30% था और 2019 में सबसे बड़ी बात यह कि 2019 में ये 30% से घटकर मात्र 24 से 25% पर आ चुकी है। इस रिपोर्ट से सभी बातें स्पष्ट हो जाती हैं कि पूंजी के जरिए आर्थिक विस्तार और रोजगार सृजन करने के लिए केंद्र सरकार की जो क्षमता है वो सीमित है। अब आपके मन में आ रहा होगा कि अगर केंद्र सरकार की जो क्षमता है रोजगार पैदा करने के क्षेत्र में अगर सीमित है तो केंद्र सरकार करती क्या, ये भी तो एक प्रश्न बन सकता है। तो इस पे आगे बात किया जाए कि केंद्र सरकार करती क्या है। केंद्र सरकार का काम भारतीय गणतंत्र के लिए कामकाजी माहौल तैयार करना, इस संबंध में इसके कुछ प्रमुख कार्य जैसे सही नीतियों और नियम बनाना, टैक्स को कलेक्ट करना तथा टैक्स को जब इकट्ठा करने के बाद उसे राज्यों में डिवाइड करना, एक प्रभावी सैन्य व रक्षा व्यवस्था बनाए रखना, मुद्रा और विदेशी मामलों को प्रबंधित करना, कौशल विकास और बुनियादी ढांचा नेटवर्क का निर्माण करना आदि। इन आवश्यक कर्तव्यों से परे आर्थिक विकास के पहिए को आगे बढ़ाने के लिए केंद्र की जो खर्च करने की क्षमता है वो लगातार घटती जा रही है। भारत में रोजगार सृजन हो रहा है, लेकिन अच्छे वेतन के साथ गुणवत्तापूर्ण नौकरियों की संख्या बढ़नी चाहिए, वह नहीं हो पा रही है। ये सबसे बड़ी समस्या है कि इसमें दोनों का हाथ है, दोनों की जो कमियां हैं, चाहे वो केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, दोनों की कमियों के कारण से आज भारत में जो बेरोजगारी है वो बढ़ी है। इसके साथ ही भारत के हर क्षेत्रों में रोजगार जो सृजन करने की जो दर है वो होता ना कि इस राज्य में इतनी नौकरियां निकली है, इस राज्य में इतनी नौकरियां, वो असमान है। जैसे अगर बात किया जाए कि प्रेजेंट टाइम में सबसे अधिक रोजगार कहाँ पे निकल रहा है, तो वो आपका महाराष्ट्र राज्य में, और सबसे कम आप जानते ही हैं कि जहाँ पे जनसंख्या अधिक होगी, चाहे वो आप उत्तर प्रदेश को ले सकते हैं, बिहार, ऐसे राज्य यहाँ पे जो रोजगार सृजन की जो दर है वो बहुत ही कम है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, जिसे हम EPFO, भारत में रोजगार पैदा करने का बेहतर ढंग से प्रतिनिधित्व करता है। EPFO सितंबर 2017 से पैदा की गई नई नौकरियों को दर्ज करता है और प्रति माह उसकी रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है। ध्यान देने वाली बात यह है कि अकेले EPFO से करीब एक वर्ष में एक करोड़ रोजगार पंजीकृत हुए। आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये वही EPFO जो आपकी संस्था है, कर्मचारी भविष्य निधि संगठन, उसके माध्यम से ये डाटा प्रति महीने केंद्र सरकार को दिया जाता है कि एक महीने में कितना यहाँ पे रोजगार कितना दिया गया या किस क्षेत्र में दिया गया, सारी चीज़ के बारे में आप यहाँ पे सितंबर से देख सकते हैं। सितंबर 2017 से हर महीने का डाटा आपके सामने, आप इसे इस अनुसार देख सकते हैं। वही कहा गया कि EPFO ने हाल ही में अपनी रिपोर्ट के सही करने के लिए अपने कार्यप्रणाली को अपडेट किया है, लेकिन अभी भी जो राज्य की जो इसकी संस्था राज्य में चलती है वो अपने डाटा को अपडेट नहीं कर पा रहे हैं कि हमारे राज्य में कितने लोगों को कौन सा, चाहे वो गवर्नमेंट जॉब मिला हो, चाहे प्राइवेट जॉब मिला है या किसी भी क्षेत्र में उनको जॉब मिला है, उसका वो डाटा अभी भी होता ना कि सही से अपडेट नहीं कर पा रही है। EPFO के अनुसार सितंबर 2017 से लेकर नवंबर 2019 के बीच लगभग 34 लाख नई नौकरियों का सृजन हुआ है देश भर में। इन 34 लाख में से अकेले 14 लाख नौकरियां महाराष्ट्र राज्य में पैदा हुई हैं, जो सबसे पहला स्थान पर रहा। वहीं दूसरे स्थान पे कर्नाटक, जहां पे लगभग तेरह लाख सत्तर हज़ार नौकरियां पैदा की गई हैं। ये नौकरियां में सारी हैं, प्राइवेट और गवर्नमेंट सभी है, ये मत समझिएगा कि इतनी गवर्नमेंट निकली है। वहीं तीसरे नंबर पे गुजरात है, जहां पे तेरह लाख लोगों को रोजगार मिला है, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो या गवर्नमेंट सेक्टर में। और वहीं उत्तर भारत के राज्यों में रोजगार सृजन विशेष रूप से बहुत ही कम है। जितना लोग अपेक्षा करते हैं, सरकार जितना होता ना कि टारगेट रखती है वह पूरा नहीं हो पा रहा है। चाहे आप उत्तर प्रदेश राज्य को देख सकते हैं या बिहार में देख सकते हैं, ऐसी जहाँ पे जनसंख्या ज़्यादा है वहाँ पे रोजगार सृजन करने की जो दर है वो बहुत ही कम मानी गई। यहाँ पर एक प्रश्न ये बनता है कि राज्यों पर आर्थिक विस्तार की जिम्मेदारी ही क्यों दी गई है? इसे केंद्र सरकार को दे देना चाहिए। अगर राज्य सरकार रोजगार सृजन करने में असफल हो पा रही हैं और रोजगार नहीं सृजन कर पा रही हैं तो उसे केंद्र सरकार को अपने जो होता ना कि संघ सूची में ले लेना चाहिए और उसे अपने हाथ में लेकर ऐसा रोजगार पैदा करनी चाहिए। राज्यों के पास बड़े बजट हैं और वे गहरे प्रभाव और दीर्घकालिक विस्तार योजनाओं को आगे बढ़ाने के लिए इन निधियों का इस्तेमाल कर सकते हैं। राज्यों के पास भूमि, बिजली, पानी और कई आवश्यक चीज़ों का आवंटन उन्हीं के हाथ में होता है। इन सुविधाओं को उद्योग में लगाकर उन्हें अपने राज्य में रोजगार सुनिश्चित करना होगा। वहीं सीमित बजट के कारण केंद्र सरकार रोजगार पैदा नहीं कर सकता। केंद्र सरकार रोजगार पैदा के लिए पूरे देश के लिए साझा नीति लागू करेगी, लेकिन भारत एक विविधताओं से भरा देश है। इसके साथ ही आर्थिक विकास दर और राज्यों के सकल घरेलू उत्पाद जैसे संकेतक उच्च शिक्षा के जरिए मानव पूंजी का विकास, औपचारिक रोजगार के अवसर, शहरीकरण व औद्योगिकीकरण, जनसंख्या वृद्धि दर आदि विभिन्न राज्यों के बीच अलग अलग होती हैं। जैसे आप उत्तर प्रदेश में देखेंगे कि यहाँ पे जनसंख्या अधिक है, मतलब क्षेत्रफल भी आप कह सकते हैं कि अधिक ही है, लेकिन वही चीज़ है कि यहाँ पे जो हर व्यक्ति की जो जीडीपी है, प्रति व्यक्ति की आय जो है वो हर राज्यों की तुलना में अगर आप आ, साउथ इंडियन से तुलना करेंगे तो बहुत ही आप नीचे में आएंगे। उसी तरह से अलग अलग राज्यों की जो बनावट है, जो भौगोलिक स्थिति अलग है, इसीलिए वहाँ पे हर तरह से जो केंद्र सरकार होती है वह उस तरह से रोज़गार नहीं सृजित कर पाती है और वहाँ पे जो राज्य सरकार हो वो अगर रोज़गार सृजित करे तो सभी को फ़ायदा मिलेगा। इसलिए राज्य सरकारों को इन आंकड़ों का उपयोग करके वह उचित ढंग से निवेश करके अपने राज्य की ज़रूरतों को समझना चाहिए। ये आप इमेज देख रहे हैं, ये वही है कि हर राज्य का कितना प्रतिवर्ष, जैसे यहाँ पे देख सकते हैं कि 2017 और 18 में कितने लोगों को रोज़गार दिया, चाहे आप उत्तर प्रदेश का देखिए, राजस्थान का देखिए, हर राज्य का देख सकते हैं। वहीं 2018-19 में, 2019 और 20 में, या जो इस तरह से जो सेशन होता है उसमें कितने लोगों को रोज़गार दिया गया, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में हो या गवर्नमेंट सेक्टर में है। दक्षिण पश्चिम राज्यों में समान रूप से प्रति व्यक्ति जीडीपी उच्च है तथा उच्च शिक्षा व स्नातक में नामांकन दर उच्च है, जिसके कारण काफ़ी रोजगार पैदा होते हैं साउथ इंडिया क्षेत्रों में, जबकि आबादी भी वहां पे कम है। इन राज्यों में शिक्षा विकास, आर्थिक विस्तार, औद्योगिकीकरण और मानव पूंजी विकास पर ध्यान केंद्रित किया गया है। अगर देखा जाए तो इन दक्षिण भारत के राज्यों की कुल जनसंख्या इस समय लगभग तिरालीस करोड़ है। आप अगर बात करें, जैसे आप यहाँ पे आंध्र प्रदेश को देख सकते हैं और क-, आपका कर्नाटक देख सकते हैं, तमिलनाडु, केरल, इन सब राज्यों की बात किया जाए कि लगभग तिरालीस करोड़ जनसंख्या है और सितंबर 2017 से लेके नवंबर 2019 के लास्ट तक इस तरह कह सकते हैं कि मध्य तक लगभग इन राज्यों में इकसठ लाख लोगों को नए रोजगार के रूप में सृजित किया है। और इसी तरह उत्तर भारत व मध्य पूर्वी भाग में कुल 70 करोड़ जनसंख्या है। इस राज्य में मात्र सितंबर 2017 से लेके नवंबर 2019 तक मात्र 24 लाख ही लगभग नए रोजगार पैदा किए। आप दोनों जगहों को तुलना कर सकते हैं कि साउथ इंडिया में क्या हुआ, तिरालीस करोड़ पे इकसठ लाख लोगों को रोजगार मिला। वहीं आपका उत्तर भारत व मध्य पूर्वी भाग में 70 करोड़ जनसंख्या पे मात्र 24 लाख नए रोजगार पैदा हुए। तो दोनों से तुलना करें पे आपको क्लियर हो गया होगा कि कहाँ की राज्य सरकार कितना एक्टिव है लोगों को रोजगार देने के लिए और कहाँ की जो सरकार है वो सिर्फ केंद्र सरकार पे इस तरह दबाव बना रही है या उसके होता है आरोप प्रत्यारोप लगा रही है और वो सिर्फ इंतजार कर रही है कि केंद्र सरकार जब वैकेंसी निकालेगी, जब वो भर्ती करेगी तभी लोगों को रोजगार मिलेगा। और ये राज्य सामान्य रूप से मानव पूंजी विकास और अपनी अर्थव्यवस्था के विस्तार में विफल रहे हैं। जो आपके उत्तर प्रदेश के कह सकते हैं, उत्तर प्रदेश, बिहार, दिल्ली, ये सब जो सरकारें हैं ये अपने लोगों के, अपने यहाँ के युवाओं को रोजगार देने में बहुत ही पीछे हैं दक्षिण भारत के राज्यों की तुलना में। बताया ये भी गया है कि उत्तर प्रदेश और राजस्थान राज्य में स्नातकों की संख्या बहुत ही अधिक है, लेकिन इन राज्यों में आज भी प्रति व्यक्ति जीडीपी बहुत ही कम है। साथ ही जिस तरह से रोजगार की आवश्यकता है वैसी बात कुछ नहीं दिख रही है। चाहे आप उत्तर प्रदेश में देखें, राजस्थान में देखें, बिहार में देखें, ऐसे जो जहाँ पे जनसंख्या अधिक है वहाँ पे जनसंख्या की तुलना में रोजगार की जो दर है, वो सृजन होने की दर है, वो बहुत ही कम है। इन राज्यों में बड़ी संख्या में युवा आबादी है जिसे रोजगार चाहिए। गुणवत्तापूर्ण नौकरी के अभाव में वहाँ के लोग या तो अपने भाग्य को कोस रहे हैं या बेहतर अवसर की तलाश में दक्षिणी राज्यों का रुख कर रहे हैं। इस आंकड़े से स्पष्ट होता है कि ज़्यादा विकसित राज्य में ज़्यादा नौकरियां हैं। अब समय आ गया है कि सभी राज्य सरकारें अपनी आर्थिक संस्थाओं की जिम्मेदारी उठाएं और रोजगार सृजन के लिए जरूरी और औद्योगिक व शहरी माहौल तैयार करें। इसके साथ ही यहाँ पे तीन प्रश्न बनते हैं, आपको तीन प्रश्नों के जवाब इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में देना होगा। पहला सवाल ये है कि आप किसका दोष देंगे, केंद्र सरकार या राज्य सरकार का? इस डाटा के बाद आप किसको दोष देंगे? अगर आप केंद्र सरकार का दोष देंगे या राज्य सरकार को दोष देंगे या अपना ही दोष देंगे, ये भी हो सकता है भाई। दूसरा सवाल ये है कि क्या युवाओं का दोष है, वे राज्य सरकार या केंद्र सरकार से रोजगार की मांग हमेशा करते रहते, क्या वो अपना स्वयं का रोजगार नहीं कर सकते? क्या उनके पास अपनी क्षमता नहीं होती है कि वो अपना कोई बिजनेस छोटा या बड़ा कर सकते हैं? तीसरा सवाल ये बनता है कि युवाओं को आगे क्या करना चाहिए। अगर चाहे केंद्र सरकार रोजगार नहीं दे रही, राज्य सरकार भी रोजगार नहीं दे रही, वो अपना स्वरोजगार भी नहीं कर पा रहे हैं, तो उनके सामने अगला क्या कदम हो सकता है, ये भी सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है। क्या वे विदेशों में जा सकते हैं कमाने के लिए या कुछ और दूसरा कर सकते हैं? भाई उनके लिए काम करने के लिए बहुत तरीके हैं। वही आपको बताना होगा कि आपको अगर केंद्र सरकार से आ, होता ना कि गीला शिकवा है, राज्य सरकार से भी है और स्वयं पे आपको इस तरह विश्वास नहीं है कि हम कोई ऐसा छोटा बड़ा काम कर सकते हैं, तो आप करेंगे क्या, ये आप ज़रूर बताइएगा। हाँ, आपके मन में कोई ऐसा टॉपिक चल रहा समाज में कि जिससे लोगों को ऊपर प्रभाव पड़ सकता है या बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हो, आप इस वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं उस वीडियो पर, उस टॉपिक पे जल्द से जल्द वीडियो बना के आपको प्रोवाइड करूंगा। इसी प्रकार से बने रहिए, जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी मैं आपको ज़रूर सूचित करूंगा। इसी प्रकार से बने रहने के लिए आप सभी दोस्तों का KLD CLSSES की ओर से धन्यवाद।